Hello guys, welcome back to channel Mildly Thoughtful. आज का जो टॉपिक हमारे सामने है वो है न्यू अर्थ डिटेक्टेड। क्या सच में हमें एक नया अर्थ इन नियर फ्यूचर मिलने वाला है? nasa की ओर से जैसे कुछ पिक्चर्स रिलीज किए गए हैं अबाउट exoplanets, ऐसा देखने को मिल सकता है कि इन नियर फ्यूचर कुछ बड़े अपडेट्स आ सकते हैं इस रीजन में। So let's discuss this video in detail. अगर वीडियो आप लोग को अच्छा लगेगा तो वीडियो को एंड तक देखना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। जो सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है JWST। ये एक ऐसा टेलीस्कोप है जिसका पूरा नाम James Webb space telescope है, जिसके सारे सारे फोटोज़ nasa को बहुत क्लियरली मिलते हैं, एकदम माइन्यूट फोटोज़ मिल जाते हैं। ये recently इसके बहुत सारे पिक्चर्स भी रिलीज होते हैं, जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट है ये ये ब्लैक होल का पिक्चर जो कि लास्ट ईयर रिलीज हुआ था। और आप लोगों को पता होगा कि ये अप्रॉक्सीमेटली सेम था जैसा कि प्रोजेक्ट किया जा रहा था ब्लैक होल के पिक्चर के बारे में। लेकिन जो exoplanet हमें आज मिला है रिसेंट टाइम में, उसका नाम है LHS 475 b, जिसका कि नामकरण nasa ने ही किया है। और ये एक ऐसा exoplanet है जो कि एक रेड ड्वार्फ स्टार के इर्द गिर्द घूम रहा है और ऑर्बिट कर रहा है। इसको पूरे डिटेल में हम लोग इस वीडियो में समझेंगे। चलो आगे बढ़ते हैं कि exoplanet क्या होता है। प्लैनेट जो कि ऐसा है जो कि स्टार्स के अराउंड में घूमता है अदर देन सन, यानी कि सोलर सिस्टम के बाहर वो होगा, उसको हम लोग exoplanet कहेंगे। और ये सोलर सिस्टम का, जैसे कि ये अपना सोलर सिस्टम है, इसका पार्ट वो नहीं होगा, ये इसके बाहर ही रहेगा हमेशा। nasa का ऐसा कहना है कि अभी तक अप्रॉक्सीमेटली फाइव के exoplanets उन्होंने डिस्कवर किया है, छोटे बड़े लेके, लेकिन बहुत सारे उसमें से इंपॉर्टेंट नहीं है, इसलिए सबको रिवील नहीं किया जाता है। अब जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है exoplanet के बारे में कि वहाँ के एटमॉस्फेयर क्या हो सकते हैं। वहाँ का एटमॉस्फेयर बहुत हॉट हो सकता है या फिर चिलिंग हो सकते हैं, फ्रीजिंग हो सकते हैं। वो जुपिटर से भी बड़े हो सकते हैं और अर्थ से भी छोटे हो सकते हैं। जैसा कि आप देख पा रहे हो कि ये कुछ exoplanets के रियल तस्वीर तो नहीं है, बट ऐसा कहा जा रहा है कि ऐसे तस्वीर हो सकते हैं exoplanets के। नाउ द नेक्स्ट क्वेश्चन, हमारे वीडियो का सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे अच्छा पार्ट कि मैटर क्या है। मैटर ये कहता है कि nasa ने अनाउंस किया है कि JWST के द्वारा उसने कुछ पिक्चर्स निकाले हैं इस exoplanet के, जिसके कुछ बहुत ही रेयर फीचर्स है जो हम देखते हैं। इसका सबसे इंपॉर्टेंट फीचर है कि इसका साइज अर्थ के बराबर है। जी हाँ, ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि अर्थ के बराबर अभी तक कोई भी exoplanet हमें मिला नहीं था और इसका साइज जो है वो अर्थ के बराबर। This is very very important. और सेकेंडली सबसे इंपॉर्टेंट है कि ये सिर्फ 41 लाइट ईयर्स की दूरी पे है। अगर आपको पता नहीं कि लाइट ईयर्स क्या होता है, तो एक साल में लाइट इतना डिस्टेंस ट्रेवल करती है, यहाँ पे आप देख सकते हो, उसी को लाइट ईयर कहते हैं। और ये लाइट ईयर सिर्फ 41 है। ऐसा देखने में लग रहा है कि ये बहुत ज़्यादा है, लेकिन प्लैनेट्स के केस में हमें पता है कि ये बहुत ज़्यादा अमाउंट में देखने को मिलता है, लेकिन ये बहुत कम है। 41 is very very less. और ये ऑर्बिट कर रहा है एक रेड ड्वार्फ प्लैनेट के, ये रहा वो रेड ड्वार्फ प्लैनेट जिसके अराउंड ये ऑर्बिट कर रहा है। और ये सिर्फ दो दिन लेता है उसको चक्कर काट कर अपना रेवोल्यूशन को पूरा करने में। जैसे कि अर्थ को अर्थ को अपने 365 डेज लग जाते हैं एक पूरे ऑर्बिट को क्लियर करने में सन के अराउंड में, बट ये सिर्फ दो दिन में ऐसा कर देता है। So this is very interesting to know कि इसके आगे क्या-क्या चीजें हो सकती हैं। आगे बढ़ते हैं, exoplanets हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्यों है? लाइफ आउटसाइड अर्थ ढूंढना बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जैसा कि इलॉन मस्क भी कहते हैं कि हमें फ्यूचर को आगे देखते हुए आगे देखना पड़ेगा कि अर्थ के बाहर क्या लाइफ पॉसिबल है, और अगर है तो हमें उसके पीछे जाना पड़ेगा। सो, इसीलिए एटमॉस्फेयर को ध्यान में रखते हुए exoplanets को चेक किया जाता है, क्योंकि exoplanets में सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो किसी भी living being के लिए इंपॉर्टेंट है वहाँ का एटमॉस्फेयर, और एटमॉस्फेयर तभी वैसा हो पाएगा अगर वो अर्थ के जैसा होगा, जैसा कि 475b के केस में देखने को मिल रहा है। लेकिन nasa की ओर से अभी भी कोई कंक्लूसिव एविडेंस नहीं दिया गया है कि LHS 475 b में कोई भी ऐसा हमें मिला है, कोई ऑप्शन ऐसा एटमॉस्फेयर को लेके जिससे हम लोग कह सकते हैं कि यहाँ पे लाइफ एग्जिस्ट कर सकती है। ऐसा हम कुछ अभी नहीं कह सकते हैं। सो ये चीज आपको दिमाग में रहना बहुत इंपॉर्टेंट है राइट now. अब जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके दिमाग में आ रही होगी कि what is red dwarf planets. देखो स्टार्स, सॉरी स्टार्स, स्टार्स बहुत टाइप के होते हैं, जैसा कि आप देख सकते हो जायंट स्टार है, उससे बड़े स्टार है, बट ये जो है अपना this is red dwarf planet, इसी के अराउंड में घूम रही है 475b LHS। अब ये इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि ये रेडिएट ज्यादा लाइट नहीं करती है, इसीलिए इसके अराउंड में जो स्टार्स, जो प्लैनेट जो घूमते हैं इसके अराउंड में, वो बहुत इजीली डिटेक्ट किए जा सकते हैं बाय JWST। Easily हम लोग उसको ढूंढ सकते हैं, और यहाँ पे प्लैनेट्स में लाइफ होने की भी संभावना ज्यादा हो जाती है। This is very important क्योंकि ये ड्वार्फ स्टार है, ड्वार्फ स्टार है, ये बहुत छोटा स्टार होता है। जो भी स्टार्स होते हैं उसका सबसे जो लोएस्ट होता है उसको हम लोग ड्वार्फ स्टार कहते हैं। So this is very important. Now जो लास्ट सेक्शन अपना है कि ऑडियंस की आवाज क्या कहती है, क्या ये हैबिटेबल प्लैनेट हमें बहुत जल्द मिलने वाला है? आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताओ कि आपको क्या लगता है, और इसरो यानी कि इंडिया के इसरो क्या एफर्ट कर रही है इस डायरेक्शन में कि क्या वो कहीं पे बाहर लाइफ ढूंढने की कोशिश कर रही है या फिर अभी ये काम सिर्फ nasa के द्वारा किया जा सकता है, और इंडिया कैसे इसमें अपना पार्ट प्ले कर सकता है। और लास्टली आप अपना सपोर्ट शो करो, अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करके और चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि आपको पता नहीं होगा शायद, लेकिन एवरी ट्यूसडे थर्सडे सैटरडे इस चैनल पे कंटिन्यूअसली मार्च 2022 से वीडियोस पोस्ट होते ही आ रहे हैं at any cost. I should write it at any cost. आप चेक कर सकते हो इस चैनल पे कंटिन्यूअसली। अगर आप इस वीडियो के एंड तक पहुंचे हो, अगर आप एंड पार्ट तक इस वीडियो के पहुंचे हो तो आप जाकर जरूर चेक करना कि लास्ट ईयर मार्च से कंटिन्यूअसली इस चैनल पे वीडियोस पोस्ट होते ही जा रहे हैं every Tuesday Thursday Saturday on important and current topics. So मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। सी you very soon, तब तक के लिए बाय बाय।